Hello everyone, welcome back to another video. आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा एंड तक, ताकि आप लोग अवेयर हो सकें crypto में होने वाले स्कैम से। तो अगर आप लोग भी crypto में ट्रेड करते होंगे तो नॉर्मल सी बात है, आप लोग भी यूएसडीटी बाई और सेल करते होंगे। अगर आप लोग crypto में ट्रेड करने जाते होंगे तो यूएसडीटी पहले बाई करते होंगे, और अगर आप लोग अपने प्रॉफिट्स को अपने बैंक अकाउंट में लेना, लेना चाहते होंगे तो आप लोग सेल करते होंगे। तो अस्सी percent of people use P to P, जो कि मैं भी कर रहा था पिछले कुछ दिनों से काफ़ी प्रिकॉशंस के साथ, बट उसमें मेरे साथ स्कैम हुआ है। तो वही सेम चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा जिससे कि आप बच सकते हैं स्कैम से। और अगर आप लोग के साथ ऑलरेडी हो चुका होगा या फिर हुआ होगा तो, तो आप लोग को पैनिक होने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, एट the end आपको एक अच्छा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा जिसके हेल्प से आप अपने बैंक को अनफ्रीज करा सकते हैं या फिर आप लोग अपने साइबर क्राइम टीम से बात कर सकते हैं जो भी आपके अकाउंट को ब्लॉक किया है। तो पहले मैं अपना बताता हूं कि मेरा अकाउंट कैसे फ्रीज हुआ है। तो उसके लिए पहले मैं दिखा देता हूं अपने अकाउंट को कि फ्रीज होने के बाद मेरा अकाउंट में क्या शो कर रहा है। तो मेरा अकाउंट यूनियन बैंक का है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का। मैं उसको अभी ओपन कर लेता हूँ। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मेरा बैंक अकाउंट और अवेलेबल बैलेंस दिखा रहा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा नाम भी दिखा रहा है, कस्टमर नेम, अकाउंट टाइप भी दिखा रहा है और स्टेटस में एक्टिव दिखा रहा है, और नीचे भी अकाउंट नंबर दिया हुआ है मेरा। और अगर और अगर इसको और भी नीचे करें अगर हम लोग, तो और भी नीचे करने के बाद आप लोग यहाँ सिंपली मेरा I F S C code देख पा रहे होंगे। और यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो फ्रीज फ्रीज स्टेटस पे आप लोग देख देख पा रहे होंगे, यहाँ पे डेबिट फ्रोजन लिख के आ रहा है। अभी इस स्क्रीनशॉट को मैं यहाँ पे लगा भी देता हूँ कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे मेरा डेबिट फ्रोजन लिख के आ रहा है मेरे बैंक ऐप में। It means कि मेरे अकाउंट में क्रेडिट हो सकता है, मीन्स अगर कोई पैसा भेजना चाहेगा मेरे अकाउंट में तो वो पैसा ईजिली क्रेडिट हो सकता है, बट मैं अपने अकाउंट से कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं कर सकता। तो ये तो बात हो गया कि मेरा अकाउंट फ्रीज फ्रीज होने के बाद उसमें दिखा कैसे रहा है और उसमें क्या क्या इश्यूज फेस कर रहा हूं मैं। तो इन सिंपल वर्ड्स, मैं कोई भी पैसा ट्रांसफर नहीं कर सकता, इवन मेरे अकाउंट से एक रुपया भी नहीं कर सकता। और अगर कोई चाहे तो मेरे अकाउंट में पैसा भेज सकता है इजीली, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर वो पैसा मेरे अकाउंट में आ जाएगा तो वो भी फ्रीज हो जाएगा। तो ये तो बात हो गई हमारे अकाउंट फ्रीज होने का। अभी हम बात कर लेते हैं कि ये मेरा अकाउंट फ्रीज हुआ क्यों। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, आज से लगभग लगभग दस दिन पहले मैं पी टू पी कर रहा था। मुझे कुछ पैसों की जरूरत थी, तो मैंने सोचा कि पी टू पी के थ्रू मैं अपने यूएसडीटी को सेल करके और वहां से मैं फंड को अपने बैंक में लेके मैं अपने काम को कर सकता हूं। तो मुझे ये डर तो था कि नहीं पी टू पी से फ्रीज हो सकता है, लेकिन अभी तक मेरे साथ कभी हुआ नहीं था। तो ईजिली मैं पी टू पी किया और मैं सब कुछ लिया, जो भी मेरा बायर था मैं उससे उसका नंबर, आधार कार्ड सब कुछ मैंने ले रखा था।
लेकिन वो सब लेने का भी कोई मतलब नहीं रहा मेरे लिए। तो अभी हम बात कर लेते हैं कि मेरा अकाउंट किस स्टेशन से ब्लॉक हुआ है, मीन्स किस साइबर स्टेशन से मेरा अकाउंट को ब्लॉक किया गया है और किस ट्रांजेक्शन की वजह से किया गया है। तो अभी मैं उसकी फोटो यहाँ पे लगा देता हूँ, आप लोग देख पा रहे होंगे इजिली। यहाँ पे मेरा जो अकाउंट ब्लॉक हुआ है वो Delhi west cyber police station से ब्लॉक किया गया है और यहाँ पे किसने ब्लॉक किया है उनका भी नाम दिया हुआ है, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे। S H O cyber west इन्होंने ब्लॉक कराया है और नीचे इनका मोबाइल नंबर दिया हुआ है और ईमेल एड्रेस दिया हुआ है। और ये मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस इसलिए दिया गया है कि सपोज कि मेरा अकाउंट ब्लॉक हुआ है तो मैं इन लोगों से कांटेक्ट करके पूछ सकता हूं कि मेरा अकाउंट क्यों ब्लॉक हुआ है, क्या रीजन है, और इनसे मैं कांटेक्ट कर सकता हूं। तो अभी हम बात कर लेते हैं कि आप लोग ये डाटा कहां से पाएंगे। अगर आप लोग का भी अकाउंट फ्रीज हुआ है तो सिंपली आपका अकाउंट जिस भी बैंक में है आप लोग वहां पे जाएं और उनसे पूछें कि मेरा अकाउंट क्यों फ्रीज हुआ है। अगर वो लोग बोलते हैं कि आपका अकाउंट किसी सस्पिशियस एक्टिविटी के वजह से साइबर क्राइम इसको ब्लॉक की हुई है, तो कोई भी आप लोग को पैनिक होने की जरूरत नहीं है कि आप लोगों ने ऐसा कोई भी एक्टिविटी नहीं किया है। तो आप लोग उसका इन्फॉर्मेशन दें कि कहां से ब्लॉक हुआ है और क्यों ब्लॉक हुआ है। तो सिंपली आप लोगों को वो प्रिंट करके दे देंगे कि कहां से ब्लॉक किया गया है और क्यों ब्लॉक किया गया है और डिस्प्यूटेड अमाउंट क्या है। तो आप लोग इसमें यह भी देख पा रहे होंगे, इसमें डिस्प्यूटेड अमाउंट भी लिख के आया हुआ है। मैं आप लोग को वो वो भी दिखा देता हूं। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे डिस्प्यूटेड अमाउंट मेरा बाईस हजार के आसपास है और यहाँ पे जिस ट्रांजेक्शन की वजह से ब्लॉक हुआ है उस, उसका ट्रांजेक्शन नंबर भी दिया गया है। तो ये डाटा मिलने के बाद आप लोग चेक कर सकते हैं कि कि ये कंप्लेन किसका है, किसके साथ फ्रॉड हुआ है और कितना पैसा ट्रांसफर हुआ है, कहाँ कहाँ गया है। सिंपली आप लोग इस पेपर के थ्रू समझ सकते हैं। जैसा कि मेरे केस में यहाँ पे कंप्लेन डिटेल्स में गारू शर्मा कोई है, वो रहने वाले विकास कुंज के हैं और उन, उनके पिताजी के साथ ये स्कैम हुआ है एक लाख चालीस हजार रुपए के आसपास। आप लोग यहाँ पे वो भी देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे एक लाख चालीस हजार रुपए के आसपास इनका स्कैम हुआ है। और स्कैम करने के बाद यहाँ पे आपको सस्पेक्टेड डिटेल्स भी देखने को मिलेगा कि किस अकाउंट में पैसा ट्रांसफर हुआ है। तो यहाँ पे कोई अमर यादव करके है, उसने स्कैम किया है और अमर यादव नाम के अकाउंट में ट्रांसफर हुआ है पैसा। उसके बाद वो पैसा मेरे अकाउंट में आया है। तो ये तो बातें हो गई कि अकाउंट मेरा ब्लॉक क्यों हुआ, कैसे हुआ, और उसके बाद मैंने ये डाटा कहाँ से पाया, किस तरीके से पाया, मैंने बैंक में क्या बात किया। हो सकता है आपके बैंक में जो मैनेजर हो या फिर जो भी स्टाफ हो थोड़ा सा आप लोगों के साथ रूड उन हो, तो आपको सिंपली उनसे बहुत पोलाइटली बात करना है और उनको सारी चीज़ें बताना है कि आप लोगों ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। तो जैसा कि मैंने बहुत से वीडियो देखा, लोग बोल रहे थे कि नहीं जल्दी देते नहीं है डाटा, लेकिन मैं एक बार में गया अपने बैंक ब्रांच में और मैं वहाँ पे गया इजली, वहाँ पे एक मैडम थी, उनसे मैंने बात किया, उनको मैंने सारी चीज़ें बताई कि, कि मैं ऐसा ट्रेड करता हूँ crypto में। तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं है, वही सिंपली मुझे निकाल के सारी चीज़ें दे दी एक बार में कि कहाँ से ब्लॉक हुआ है, कौन एस एच ओ है, क्या डिटेल्स हैं, सब कुछ उन्होंने दे दिया मुझे प्रिंट करके। आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ यहाँ पे यहाँ पे दो पेज का है।
यहाँ पे उन्होंने प्रिंट किया और मुझे दे दिया। और उसके बाद फिर मैं कांटेक्ट किया यहाँ के एस एच ओ से और फिर मैं वहाँ पे विजिट भी किया Delhi west cyber cyber station में। तो वो चीज़ जानने के लिए आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, क्योंकि ऑलरेडी वीडियो काफ़ी बड़ा हो चुका है। अगर आप लोग को इंटरेस्ट होगा वो चीज़ जानने में तो मैं आपको वो चीज़ ही बताऊंगा, पूरा ब्रीफ करके बताऊंगा। और बाकी मैं क्या क्या वहाँ पे उनसे मेरी क्या क्या बात हुई और उनका क्या रिएक्शन था, मैं वो सारी चीज़ें आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगा, जो कि मैं इसके बाद अपलोड करूंगा जल्द से जल्द। अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे उस वीडियो के लिए तो मेक श्योर कि आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, सो that हम लोग और जल्दी उस सो that हम लोग उस टॉपिक की वीडियो बनाएं और जल्द से जल्द उसको भी पोस्ट करें। Thank you and have a nice day.